स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका आपका प्रचार करने को और सब शब्द पवित्र आत्मा का शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा जो लोग ये सुनकर आगे दूसरों को भेजते हैं, वायरल करते, शेयर करते हैं, उनको कोविड बीमारी से बचा कर रख, सब बीमारियां लोगों की ठीक कर और सब कामा चंगा करके लोगों को दिया, आमीन। आज तारीख है 7 अप्रैल 2021। मैं मानता हूँ परमेश्वर का जैसा कि जो लोगों ने ये प्रचार पहले से सुन लिया है वो सब लोग पवित्र बन गए और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। स्वागत आपको और आपका परिवार को यीशु मसीह के नाम से यूट्यूब लाइव पर, आमीन। 16। और यीशु मसीह ने चिताया कि मुझे प्रकट न करना कि जो वचन यशायाह विश्वद्वाता के द्वारा कहा गया था वह पूरा हो। यीशु मसीह ने लोगों को बोला कि प्रकट मत कर, क्योंकि जैसा लिखा था पुराना करार में यीशु मसीह के बारे में वो सच होने के लिए। तो हमारा कैथोलिक धर्म कुछ चोर डाकू लफंगे गुंडा रेप करने वाले ऐसा लोगों का नहीं है। हमारा कैथोलिक धर्म सीधा परमेश्वर का है और यीशु मसीह यीशु यीशु मसीह स्वर्ग पिता का पुत्र करके ये नया करार में सब कुछ बराबर बन गया, बराबर एक एक चीज वो वो समय हो गई और यीशु मसीह स्वर्ग से आया करके बराबर लिखेला हुआ है और सब चीजें सब जिधर होना था वैसी हो गई थी। और बहुत आसान है एक कैथोलिक धर्म मानने के लिए, और सादा कैथोलिक रहेगा तो कुछ फायदा नहीं है। सिर्फ हर कैथोलिक को पवित्र कैथोलिक बनना पड़ेगा।
पूरा परमेश्वर का प्यार में और अच्छाई में ये ज़िंदगी जीने का है। तो अगर आप पहली बार इस वीडियो में आया तो वीडियो ख़त्म होने के बाद फ़ौरन डिस्क्रिप्शन में चले जाओ और अभी पाँच दस मिनट में पवित्र कैथोलिक बन जा और हर आपका इंसान को घर पर हर व्यक्ति को पवित्र कैथोलिक आप बना दे, उनको बोल दे कि ये, ये हर सांस यीशु मसीह की तरफ से ही आप लेता है, तो ये बड़ा चमत्कार है हर इंसान के लिए। तो आप भी पवित्र कैथोलिक बन जा। तो अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस में जो लिखेला हुआ था विशुद्ध ने, वो सब कुछ वैसा ही होने के लिए यीशु मसीह ने लोगों को बोला। अठारह कि देखो ये मेरा सेवक है जिसे मैं ने चुना है, मेरा प्रिय जिससे मेरा मन प्रसन्न है। मैं अपना आत्मा उस पर डालूंगा और वह अन्य जातियों को न्याय का समाचार देगा। वह न जालडा करेगा और न धूम मचाएगा और वह और न बाजारों में कोई उसका शब्द सुनेगा। वह कुचले हुए सरकंडे को न तोड़ेगा और धुआं देती हुई बत्ती को न बुझाएगा जब तक न्याय को प्रबल न कराए और अन्य जातियों उसके नाम पर आशा रखेंगी। तो ये सब लिखेला हुआ था यीशु मसीह के बारे में। सब शब्द परमेश्वर की है, स्वर्ग पिता की है। तो ऐसा सब कुछ हो गया था और हर लोगों का आशा सिर्फ यीशु मसीह के ऊपर ही रहना मांगता अभी भी। जो कोई यीशु मसीह का बातें मानकर पवित्र कैथोलिक नहीं बनता, उसको कभी भी अच्छाई, कुछ भी चंगाई नहीं आएगी कभी भी इस दुनिया पर उसकी ज़िंदगी में। और उसका पूरा परिवार भी बहुत कठिन दिन, कठिन मुश्किल से गुजरेगा। और कौन पहला मरेगा उसका कुछ भी घर वाले सोच नहीं सकेंगे। सिर्फ बुढ़े लोग पहले मरेंगे ऐसा नहीं रहेगा, बच्चे लोग भी ये घरों में मर जाएंगे। जो घर पूरे परिवार जिस घर में पवित्र कैथोलिक नहीं बने वो घर। तो सब लफड़े, मौतें सब ये घरों में हो जाएंगे, जो कोई भी घर पवित्र कैथोलिक नहीं बना है। तो हर व्यक्ति को, हर घर का जरूरी है पवित्र कैथोलिक बनने का। बिना पवित्र कैथोलिक घर रहेगा तो सब संकटें, सब मुश्किलें, बेकारी, लाचारी, सब गड़बड़ इस घर में हो जाएगा। तो कोई भी शहर हो जाए, कोई भी गांव हो जाए, इधर लिखेला हुआ है एक बीस में कि अन्य जातियों उस, उसके नाम पर आशा रखेंगी। तो कोई भी इंसान हो जाए, यीशु मसीह ने बोला सबको पवित्र कैथोलिक होना ही पड़ेगा, नहीं तो कुछ आशा कोई भी इंसान को नहीं मिलेगा, सबके लफड़े हो जाएंगे और सबका मौत जल्दी हो जाएगा और वो भी नरक में चले जाएंगे। बाईस, तब लोग एक ANDHE GOONGE को जिसमें दुष्ट आत्मा थी उसके पास लाया और उसने उसे अच्छा किया और वह गूंगा बोलने और देखने लगा। अभी इधर एक भूत से भरा हुआ अंधा और गूंगा, तो कोई भी गांव में अंधे गूंगे रहेंगे तो उनके अंदर भूत है।
लिखेला हुआ है इधर, लाजिम उनके अंदर भूत है। कोई भी बीमारी हो जाए उनके अंदर भूत है। कोई भी इंसान पवित्र कैथोलिक नहीं है, उनके अंदर भूत है। लिखेला हुआ है इधर बाईस में लिखेला हुआ है, बराबर से पढ़ ले, सुन ले, सोच ले, ये कोई मजाक नहीं है। तब लोग एक अंधे गूंगे को जिसमें दुष्ट आत्मा थी, तो कोई भी बीमारी हो जाए, अंधा गूंगा हो जाए, कांकर कैंसर की बीमारी हो जाए और कुछ भी वेशाई भी हो जाए, दारू की, सिगरेट की, बदन की, कुछ भी जिंदगी में हो जाए, जो भी कोई पवित्र कैथोलिक नहीं है उसके अंदर दुष्ट आत्माएं हैं। जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनेगा तभी ये दुष्ट आत्माएं छोड़ के जाती है, क्योंकि जिधर अंधेरा, जिधर उजाला आता है, आप एक अंधेरे रूम में बिजली लाइट चलाते हैं तो पूरा उजाला हो जाता है। तो यही बात है, जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनते तो पवित्र आत्मा जिंदगी में आपके जीवन में आती है, तो सब दुष्ट आत्माएं आपको छोड़कर निकल जाती हैं और इस कारण से आपकी बीमारियां ठीक हो जाती है। और कोई चमत्कार होने का, काला जादू और वगैरह कुछ नहीं चलता, सिर्फ ये एक ही तरीका है चंगाई पाने के लिए। कहाँ भी जाओ, कितने लोगों के पास भी जाओ, कितना भी काला जादू करो, कुछ भी करो, कुछ फायदे का नहीं होएगा और ज़्यादा मुश्किल बढ़ती जाएगी ज़िंदगी में। जो बुराई थी, जो मुश्किल थी, वो और दिन ब, दिन बर दिन बढ़ती जाएगी। और उसने उससे अच्छा किया। तो यीशु मसीह ने इस गूंगे को, इस अंधे को ठीक किया।
तो ये बहुत अच्छी बात है कि बिना ऑपरेशन, बिना ट्रांसप्लांट, बिना नया आंखें डालने का, कुछ भी ऑपरेशन भी नहीं हुआ, अपॉइंटमेंट नहीं दिया, फलाना दिन आओ तभी तेरा ऑपरेशन होएगा, तभी तेरे ऊपर प्रार्थना होएगी, ऐसा कुछ नहीं बोला यीशु मसीह ने। फॉरेन ये इंसान को यीशु मसीह ने ठीक किया, अच्छा किया। तो अच्छाई पाने के लिए भूत जो दुष्ट आत्माएं है वो व्यक्ति के जीवन से निकलना पड़ता है, तभी इंसान को अच्छाई मिलती है, चंगाई मिलती है, बीमारी से इंसान ठीक होता है, गरीबी से इंसान बचकर अच्छा खासा पैसा कमाना लगता है। तो ये किस तरीका है हर एक कैथोलिक को अच्छाई जिंदगी में पाने के लिए, अच्छा दिन जिंदगी में पाने के लिए सिर्फ एक पवित्र कैथोलिक को ही इस दुनिया में मौका है। सिर्फ पवित्र कैथोलिक ही इस दुनिया में अच्छे दिन देख सकता है। जैसा इसने गूंगे और आंधे ने अच्छा महसूस कर दिया, रोशनी आ गई, कान खुल गए, तो पूरी अच्छा अच्छाई इसके जीवन में आ गई। आज से लेकर अच्छे दिन ये इंसान को आ गए। तो अच्छे दिन आपको देगा तो सिर्फ यीशु मसीह देगा, और किसी के ऊपर भरोसा मत कर। अच्छे दिन इस दुनिया में कोई नहीं दे सकता, सिर्फ जिसने हमको इस दुनिया में भेजा है वो है यीशु मसीह। स्वर्ग पिता के साथ और पवित्र आत्मा के साथ हमको इस दुनिया में डालता है, वही हमको अच्छे दिन देगा और कोई नहीं दे सकता है। अच्छे दिन आपके जिंदगी से भूल जाओ, अगर आप पवित्र कैथोलिक नहीं है तो कभी भी नहीं आएंगे। इधर लिखा है यीशु मसीह ने उसे अच्छा किया। तो आपके अंदर भूत है, दुष्ट आत्माएं है, आप बुरा इंसान है, आप पवित्र कैथोलिक नहीं है, तो जैसा ये इंसान आंधा और गूंगा था वैसा तेरे को भी मुश्किल से गुजरना पड़ेगा पूरी जिंदगी भर।
तब तक आप यीशु मसीह के पास नहीं आता तो, आप पवित्र कैथलिक नहीं बनता तो आपको और कोई रास्ता नहीं है आ, आपकी बीमारी और कुछ भी चंगाई जीवन में महसूस करने के लिए। तो हर इंसान को हमको बिना दुष्ट आत्मा जीना पड़ेगा और ऐसा अच्छा जिंदगी जी सकते हैं सिर्फ पवित्र कैथलिक बनेंगे तभी। और 24 घंटा ये प्रचार डाल दे घर पे, सुन ले और लिख दे और मेरे जैसा ही रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब पर आपका नया चैनल खोलकर यूट्यूब पर चढ़ा दे, तभी की आपकी बीमारियां और मसले सब खत्म होंगे। जैसा आप यीशु मसीह का जैसा बनेगा, जो चीज़ें यीशु मसीह ने किया वो हर एक पवित्र कैथलिक को करना पड़ता है। घर पे खाली बैठेगा तो कुछ नहीं होएगा। रोज दिन भर दिन ये काम हमको करते जाने का, तभी की हमको चंगाई मिलती जाएगी। सौ गुना से ऊपर हमको भरपाई परमेश्वर हमको दे देगा। तो अच्छाई हमको जैसा यीशु मसीह ने ये इंसान को किया, हम दूसरों को करते जाने का। यीशु मसीह का बनकर सबको अच्छाई हम लोग प्राप्त करके जाने का, सबको अच्छाई देते हम लोग जाने का। सबके जीवन में अच्छे दिन हम लोग देता देते जाना मांगता है सबको। अच्छे दिन सिर्फ आप दूसरों को दे सकता है, सिर्फ आप पवित्र कैथलिक बनेगा तो। सिर्फ पवित्र कैथलिक ही दूसरों को अच्छे दिन दे सकता है। पवित्र कैथलिक की ओर से परमेश्वर दूसरों को चंगाई देता है। और दूसरा उपाय और रास्ता और कुछ भी नहीं है। दूसरा कुछ भी आप सोचो मत। कहीं भी जाओ, प्रचार को जाओ, प्रार्थना को जाओ, सांतो मारियम क्रूस के पास जाओ, कुछ भी आपको नहीं मिलेगा। सिर्फ एक पवित्र कैथलिक ही आपको चंगाई दे सकता है। बोले तो अभी ये प्रचार सुनकर आप पवित्र कैथलिक बन जाएगा, तभी आपके जिंदगी में चंगाई आएगा। बोले तो मैं एक पवित्र कैथलिक बनकर ये अभी कार्य कर रहा है, तो मैंने अभी आपको चंगाई दे दिया क्योंकि आप पवित्र बन गए। तो मैंने दिया बोले तो परमेश्वर ने मेरी तरफ से मेरे को इस्तेमाल करके, क्योंकि मैंने बोला है कि मैं अभी, अ, यीशु मसीह का जैसा कार्य करेगा हमेशा के लिए, तो ही मेरे को इस्तेमाल कर सकता है परमेश्वर और दूसरों को चंगाई दे सकता है, क्योंकि मैं अभी मान लिया, मैंने, मैं मंजूर हो गया, मैंने सब बुराई छोड़ दी और मेरे को अभी पवित्र कैथोलिक बन गया, तो सिर्फ सात महीने हो गए। तो आपको भी पहले दिन से ये प्रचार करने का, किसी का भी प्रचार इसमें, अ, शामिल मत करो, इसके बीच में मत डालो, वो सब गलत हो जाएगा और आप, और आप वापस से मुसीबत में फंस जाएंगे। छः महीना एक साल तक ये करते जाओ तभी कि, अ, आप, अ, बराबर, अ, आपका सोच, आपका मन, आपका दिल बराबर उसे महसूस करेगा कि क्या गलत और क्या सच है। अ, जो शैतान तेरे मन में डालता है वो सब गलत है करके, अ, तेरे को, अ, एहसास मालूम होना लगेगा, होने लगेगा। तो पहला बहुत ख्याल करो कि आप फिसल ना जाए। तो इसलिए एक, एक प्रचार बराबर एक प्रचार आप सुन ले चौबीस घंटा, और एक प्रचार रोज आप डालते रहे, हर दिन नया प्रचार आता रहेगा, हर दिन आप डालते रहो, छः महीना एक साल तक ये करो, जब भी आपको मालूम पड़ेगा कि आप, अ, सत्य पे चल रहा है और शैतान की हर बात जो गलत बात है वो आपको अभी मालूम होने लगी है। आपको, अ, अ, परमेश्वर, अ, आपके अंदर है और आपको सही दिशा में अभी लेके जा रहा है। इस पर सब लोग चकित होकर कहने लगे, ये क्या दाऊद की संतान का है? तो अभी ये कैसा भी नहीं हो रहा था, ये इंसान कैसा भी ठीक नहीं हो रहा था। गूंगा बहरा, ये गूंगा, आ, अंधा, अंधा इंसान ये कैसा भी ठीक नहीं हो रहा था।
उनकी बीमारी किसी से भी ठीक नहीं होती थी। शायद सब पैसा लोगों ने डॉक्टरों को डाल दिया। जब भी हम ऐसा अभी हम लोग कैथलिक भी करते हैं, कोई बीमारी तेरे को पकड़ेगा तो सब पैसा हमारा दवाई हॉस्पिटल में जाता है। जितना भी कमाया था पूरा ज़िंदगी पर, पूरा ज़िंदगी डाला था वो पैसा कमाने को, इतना मेहनत की थी, वो सब पैसा पानी में जाता है। तो इतना मेहनत करके कुछ फ़ायदा नहीं है। ऊपर से आपके बच्चे अभी रास्ते में पड़ते हैं, भीख मांगने लगते हैं। ऐसा एक परिवार था, दोनों माँ बाप गवर्नमेंट सर्वेंट थे। बाप मर गया, माँ भी मर गई कैंसर में, दो साल छोड़कर दोनों मर गए। और बच्चे अभी छोटे, दसवीं कक्षा में है और उससे नीचे एक, तो ये दोनों अभी रास्ते पे आ गए। तो ऐसा बात होता है लोगों का। जो भी लोग खुद के बल पर जीते हैं, जो कैथलिक नहीं है, ये कैथलिक घर का मैंने अभी आपको बात बोला। तो बच्चे, अ, बच्चों को अ, कैथलिक लोग भी मुश्किल में छोड़कर जाते हैं, क्योंकि शैतान ने लोगों का बैंड बजाया है। ये लोगों को शैतान ने जिंदा मार दिया, माँ और बाप दोनों को। तो यही कहानी हर घर की है, घर घर की कहानी यही है। सबका मौत, शायद माँ बाप मरेंगे, नहीं तो बच्चे मरेंगे। कौन पहला मरेगा वो मालूम नहीं पड़ेगा, लेकिन शैतान का, शैतान जरूर परिवार का बैंड जरूर बजाएगा। जब तक पवित्र कैथलिक नहीं बनेंगे तो हर एक इंसान का बैंड बज, बजता जाएगा। ऊपर कुछ सब गलत होता जाएगा घर में। इस पर सब लोग चकित होकर कहने लगे। ये चकित होने का बात थी पुराना करार में। अभी हमको चकित होना होने का बात आता भी नहीं, क्योंकि ये तो लाजिम होना ही मांगता है, चमत्कार होना ही मांगता है। हर शब्द पर पवित्र कैथलिक का चमत्कार होते रहना ही मांगता है।
तो हर पवित्र कैथोलिक ने अभी मेरे जैसा बोले तो परमेश्वर का जैसा करते रहने का, सबको अच्छे दिन जिंदगी में देते जाने का। बाद में आपके आगे जिसको चंगाई मिलती है वो लोगों ने भी ऐसा ही करने का। तो ऐसा होएगा तो हर कैथोलिक का घर पवित्र घर मारियम का जैसा, यीशु मसीह का जैसा घर का, यूसुफ और मारियम ने जैसा पवित्र घर, घर बसाया था यीशु मसीह के साथ, वैसा घर हमारा पवित्र कैथोलिक का बन जाएंगे। और वैसा पवित्र घर बनेगा तो ही हमको अच्छे दिन जिंदगी में मिलेंगे। ये सीधा सीधा तरीका है। इसमें कुछ बटर, शक्कर, नमक मार के मार के कुछ इसमें कुछ होएगा नहीं। जो बात है, जो यीशु मसीह ने बोला है, जो यीशु मसीह ने कर दिखाया है, वही हमको इस्तेमाल करने का है हमारी जिंदगी में। हर एक दिन में, हर एक सांस में हमको यही इस्तेमाल करने का है जो यीशु मसीह ने हमको बोला है। ये बात अभी लोग देखने के बाद हमारे घर के बाहर लाइना लगेंगी। सब लोग, सब दिशा से लोग भाग के हमारे घर में आएंगे चंगाई पाने के लिए। जैसा परमेश्वर का पीछे हजारों लोग भागते थे, तीस तीस हजार उससे ज़्यादा भी शायद रहेगा। तो ऐसा इतना भीड़ होता था कि यीशु मसीह को लोगों के बीच में से जाने को भी इतना मुश्किल होता था, इतना भीड़ लगती थी। तो ऐसी भीड़ हर कैथोलिक के घर बाहर लगना मांगता है। अभी कैथोलिक के बाहर एक कुत्ता भी नहीं सूंघ कर आता है। क्यों? क्योंकि कोई भी कैथोलिक कुछ भी अच्छाई नहीं कर सकता। कैथोलिक के घर के बाहर लाइना लगना मांगता है चंगाई पाने के लिए, अच्छा दिन देखने के लिए, अच्छे दिन महसूस करने के लिए जिंदगी में पूरा कैथोलिक के घर के बाहर लोग भीड़ आना मांगता है। भीड़ करके लिखा है बाइबल पर, मार के देख लो, यीशु मसीह के पीछे भीड़ आती थी। तो हमारे कैथोलिक के जीवन में भी, घर में भी, सब जगह पर हमको भीड़ हमारा पीछा करते रहना मांगता है। और ये हो जाएगा जब भी हम पवित्र कैथोलिक बनेंगे तभी। तो जितना ज़्यादा पवित्र कैथोलिक बनेंगे, आपका पूरा परिवार पवित्र कैथोलिक बनेगा। तो जिधर आप लोग जाते हैं, बच्चे स्कूल में जाते हैं, नौकरी पर जाते हैं, बाजार में जाते हैं, कॉलेज में जाते हैं, ट्रेन में जाते, कहाँ बस में, कहाँ कैसे भी जाओ, किधर भी जाओ, वो सब जगह हम लोग चंगाई लोगों को देते जाना मांगता है। जैसा यीशु मसीह पूरा साढ़े तीन साल ये प्रचार कर लिया और साढ़े तीन साल सबको चंगाई दे दिया। तो ये लाजिम जरूरी है हर कैथोलिक को पवित्र कैथोलिक बनने का और यीशु मसीह का जैसा चमत्कार चंगाई लोगों को देते जाने का। लोग चकित होकर कहने लगे, कैथोलिकों को देख के लोग चकित होना मांगता, दूसरा लोग कैथोलिक नहीं। कैथोलिक को ये रोज रोटी है, ये कैथोलिक को ये बाएं हाथ का खेल है चंगाई देने के लिए, क्योंकि ये काम परमेश्वर करता, हम सिर्फ हाजिर होना मांगता है। परमेश्वर को हम लोग बोलना मांगता है, हाजिर हूं मैं, हाजिर है, ये हमारा कहना होना मांगता है। और ये कह, आप कह पाएंगे जब भी आप पवित्र कैथोलिक बनेगा तभी, और आपके जीवन में सब चंगाई आ जाएगी। और ये चंगाई यीशु मसीह के जैसे हम लोग पवित्र कैथोलिक लोग दूसरों को सबको चंगाई करते जाएंगे यीशु मसीह के नाम से और पवित्र आत्मा के आधार से। यीशु मसीह ने बोला, पवित्र आत्मा एक आधार में आपको भेजता है जो हमेशा हमारे अंदर रहेगा। तो सब हमारी कामा परमेश्वर कर छोड़ता है, हमको कुछ दखल देने का जरूरत नहीं है, कुछ बोझ उठाने का जरूरत नहीं है, हमको सिर्फ यीशु मसीह का जैसा बनने का है बस। ये हमारा हर कैथोलिक का कार्य है कि हम यीशु मसीह के जैसे बनो, नहीं तो हम लोग कैथोलिक भी नहीं है। सिर्फ कागज पर लिखेला हुआ है हम लोग कैथोलिक है करके, लेकिन सच में हम लोग कैथोलिक नहीं है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा कैथोलिक पवित्र कैथोलिक नहीं बन गए। सब कैथोलिक बुराई में है, भूत वो कैथोलिकों के ऊपर है, लिखा हुआ है इधर, अभी हमने पढ़ा है। शैतान सब कैथोलिकों के अंदर है।
तो कैथोलिक को अभी जल्द से जल्द पवित्र बनने का जरूरी है। अगर अच्छाई कैथोलिकों के ज़िंदगी में आएगा, बिना बीमारी बिना लाचारी कैथोलिक लोगों को जीने का है तो पवित्र कैथोलिक बनने का ही है, बनना ही पड़ेगा। इधर ही बंद करेंगे, कल इधर से आगे बढ़ेंगे। शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया पवित्र आत्मा, शुक्रिया स्वर्ग पिता, आमीन। अभी प्रार्थना करेंगे। स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूं कि जो इंसान यूट्यूब लाइव पर है उसको और उसका पूरा परिवार को, और जो लोग ये सुन रहे हैं उनको और उनका पूरा परिवार को आप कोविड बीमारी से बचा कर रख, सब बीमारियां ये लोगों की टिक कर। कोई घर में मसले है, कुछ भी लफड़ा है जमीन का और काम पर और रिश्तेदारों के बीच में, बाजू वालों का बीच में, माँ बाप बच्चों के बीच में कुछ भी लफड़ा चल रहा है तो सबसे ये लोगों को चंगाई दे और सबसे आपका जैसा लोगों के बीच में प्यार बढ़ा, प्यार बना। अगर ये लोगों का धंधा चलता है तो इनका धंधा बढ़ा, ये लोगों का नौकरी पर इनका पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा, और जो घर वाले नई नौकरी ढूंढते हैं उनको बड़ी कंपनी में बड़ी पगार का नौकरी दे दे, और जिनको बैठा के रखा है घर पर उनका कंपनी वापस चालू करके उनको पगार बढ़ा के, पोस्ट बढ़ा के वापस वापस उनके नौकरी पर चढ़ा दे। और सब चमत्कार उनके ज़िंदगी में देखने के बाद ये लोगों को पवित्र बनने को भी आपका मदद, आपका कृपा ये लोगों के ऊपर रख दे। आमीन।